और अच्छा पैटर्न है और काफ़ी बेहतरीन पैटर्न है जिसमें आपको छोटे प्रश्न ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। तीस अंक के छोटे प्रश्न मिलेंगे, बहुत बड़ी बात है। तीस अंक जो है आपको एक एक नंबर के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, आसानी से आप उसको प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद जो भी प्रश्न है आपके, दो अंकीय प्रश्न है, तीन अंकीय प्रश्न है, उसके बाद आपके चार अंक के भी प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। और इन सभी प्रश्नों के उत्तर हम देखेंगे अथवा अथवा सारे पार्ट्स के। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न है, अगर हम बात करें तो पहले आपको छह प्रश्न जो है बहुविकल्प यानी कि एमसीक्यू पूछे जाएँगे, जिसमें आपके ऑप्शंस रहेंगे, आपको केवल उनके आंसर्स को अंदाजा लगा करके अपने कॉपी में लिखना है। पहला जो क्वेश्चन पूछा गया, आसियान का मुख्यालय कहाँ है? तो आसियान का मुख्यालय जो है आपको बताना है और ये कहाँ पर है। देखिए, मैं आंसर तो आपको बताऊँगा, लेकिन आप पहले से खुद अंदाजा लगा लग, लगा लेंगे तो बेहतरीन होगा, क्योंकि उससे आपकी तैयारी का अंदाजा आपको खुद लग जाएगा। क्योंकि आंसर तो मैं आपको डायरेक्ट दे रहा हूँ यहाँ पे, लेकिन आप पहले वीडियो को पॉज करें और खुद ही अंदाजा लगाएँ कि इसका एक्चुअल आंसर होना क्या चाहिए। और उसके बाद हम जब आंसर मिलाते हैं तो आप अपने आप को जस्टिफाई कर पाएँगे कि आपने कितनी अच्छी तैयारी करी है या फिर कितनी आपको तैयारी करनी बाकी है। तो यहाँ पर जो इसका फ़र्स्ट का आंसर हो जाएगा, आसियान का मुख्यालय कहाँ पर है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जकार्ता। जिन बच्चों ने भी सही ऑप्शन सोचा था उनका बिल्कुल करेक्ट है। तो इसी तरह से प्रयास करिए, क्योंकि यहाँ पर प्रयास करने के आपके नंबर नहीं कटेंगे, आपको कोई डंडे नहीं पड़ने वाले, आपको कुछ भी कोई बोलने वाला नहीं है। तो आप गलत भी अंदाजा लगाते हैं तो घबराने की जरूरत नहीं है, बस आपको एक अंदाजा ये हो जाएगा कि आपने तैयारी कितनी बेहतरीन कर रखी है या फिर कितनी कम कर रखी है। इसका दूसरा जो प्रश्न है, इसमें पूछा गया है, सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति मिखाइल गोर्बाचेव का कार्यकाल था, तो ये कितना कार्यकाल था, ये आपको डेट दिया गया, कब से कब तक उनका कार्यकाल रहा है। तो उनका कार्यकाल जो था, राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे तक उनका कार्यकाल रहा। तो यहाँ पर भी आपका फ़र्स्ट ऑप्शन जो है ये करेक्ट होता है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, थर्ड नंबर, डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई थी, तो कब हुई थी? यहाँ पर भी देखिए सन का बहुत महत्व है, सन बहुत ज्यादा पूछे जाएँगे, ये चीज थोड़ा सा ध्यान रखना। तो हर बार जब पढ़ते हो तो सन याद रखो, और साथ ही साथ जब वीडियो देखते हो तो बड़े कॉन्सेंट्रेशन के साथ देखा करो, क्योंकि एक बार देखोगे तो आपको समझ में भी आएगा। और आने वाले जो आप सिविल सर्विसेज की तैयारी करना चाहते हो तो वहां पर हिस्ट्री, आपका political science, ये सारी चीजें, ज्योग्राफी, ये सारी चीजें आती हैं। और सबसे ज्यादा political science जो है आपको परेशान करता है। तो अगर आप अपना बेसिक अभी से नहीं मैनेज नहीं कर पाओगे तो आपका जो है आने वाली जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम दोगे तो उसमें आपको समस्या आएगी। बाकी आप रिजल्ट तो किसी तरह से ला दोगे, लेकिन आपको आगे की जो तैयारियां करनी है वहां पे बहुत ज्यादा परेशानियां आती हैं। लोगों को सालों निकल जाता है, बत्तीस बत्तीस तैंतीस तैंतीस साल तक की उम्र में जो है वो सिविल सर्विसेज क्रैक करने के लिए सोचते रहते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट क्या आंसर हो जाएगा, डब्ल्यू एच ओ की स्थापना जो हुई थी, सभी ने अंदाजा लगा लिया होगा, सात अप्रैल सन 1948 में की गई थी। तो यहाँ पे भी ए ऑप्शन आपका करेक्ट होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है, विश्व के कितने देशों से सीडब्ल्यूसी संधि पर हस्ताक्षर किया है? तो यहाँ पर देखो एक्चुअली विश्व के कितने देशों ने सीडब्ल्यूसी संधि पर हस्ताक्षर किया है, ये क्वेश्चन होना चाहिए। तो यहाँ पे क्वेश्चंस में काफी कहीं कहीं मिसप्रिंट है, ज्यादा नहीं है, एक दो जगह मिसप्रिंट है, तो वहाँ पर जहाँ पे क्वेश्चन गलत है वहाँ बता दिया जाएगा, जो क्वेश्चन बिल्कुल ही गलत है वो भी बता दिया जाएगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ इक्यासी देशों ने जो है सीडब्ल्यूसी संधि पर जो है हस्ताक्षर किए थे। तो यहाँ पर जो है ए ऑप्शन इसका करेक्ट होता है। तो आपने अभी चार प्रश्न किए हैं और आपको अंदाजा हो चुका होगा कि आपने कितनी तैयारी करी है, चारों के चारों आपने आंसर सही टिक किए हैं अपने माइंड से, या फिर अभी आपने कुछ गलती करी है। तो आपकी गलती की गुंजाइश अब नहीं होनी चाहिए क्योंकि आपके एग्जाम्स जो हैं आपके सर पे हैं। पांचवा जो प्रश्न है, ग्रीस ग्रीन हाउस गैस संबंधित है। तो ग्रीन हाउस गैस किससे संबंधित है? तो यहाँ पे जब ऑप्शंस देखोगे तो आपको खुद ही अंदाजा हो जाएगा कि ग्रीन हाउस गैस जो हम नाइन्थ टेंथ इलेवन से पढ़ते आ रहे हैं, ये सारा का सारा क्या है, तापमान वृद्धि का एक कारण है। तो हमारा आंसर सीधा सीधा हो जाएगा वैश्विक ताप में वृद्धि करता है, ठीक है। तो ये उससे संबंधित है, ग्रीन हाउस, ग्रीन हाउस जो गैस है ये वैश्विक ताप में वृद्धि करता है। तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाता है पाँचवें प्रश्न का। तो यहाँ से हमने पाँच अंक ले लिए। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो यहाँ पे जो पूछा गया आपसे सिक्स नंबर क्वेश्चन, राज्य पुनर्गठन अधिनियम पारित किया गया। तो राज्य पुनर्गठन अधिनियम कब पारित किया गया था? तो ये किया गया था सन उन्नीस सौ छप्पन में, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ए ऑप्शन आपका करेक्ट होता है। फिर से आपको अंदाजा लग चुका होगा कि आपने सही प्रिडिक्ट किया था या नहीं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पर जो है ये इंग्लिश मीडियम के क्वेश्चंस हैं और इंग्लिश मीडियम का जो है स्टूडेंट्स कमेंट नहीं कर रहे कि हमें इंग्लिश में सॉल्यूशन चाहिए, तो इसलिए उनके सॉल्यूशंस को हमने जो है केवल हिंदी बच्चों के लिए दिया है, जो बच्चे हिंदी में कमेंट कर रहे हैं और काफी कमेंट कर रहे हैं, इसीलिए आपका ये पेशा जो है आपके सामने इस सॉल्यूशन के रूप में मौजूद है। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया है, 1967 में आसियान की स्थापना खाली स्थान घोषणा पत्र के माध्यम से हुई थी। तो ये कौन से घोषणा पत्र के माध्यम से हुई थी? इसका आंसर हो जाएगा बैंकॉक घोषणा पत्र के माध्यम से की गई थी। तो इसका राइट आंसर जो आप टिक करेंगे क्या हो जाएगा, आपका बैंकॉक हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लिख दिया इसका आंसर। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा गया संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव खाली स्थान थे। तो इसका आपको अंदाजा सही चला होगा तो आपने अंदाजा लगा भी दिया होगा और याद किया है तो आपको पता भी होगा आंसर। इसका आंसर क्या हो जाएगा, संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव जो थे वो थे ट्रिगवली, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ट्रिगवली हो जाएगा। इसका ध्यान रखना है आपको, जो बोल रहा हूं आप ध्यान से सुने और लिखित भी मिलेगा आंसर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसकी बात करते हैं, प्रथम विश्व युद्ध खालिस्तान को हुआ, सभी को आंसर पता होगा, प्रथम विश्व युद्ध सन 1914 में हुआ था। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछा गया है, लिमिट्स टू डॉकेट पुस्तक खालिस्तान ने लिखी लिखी गई। तो यहाँ पर खालिस्तान लिखी गई। अब इस क्वेश्चन में काफी बड़ा मिस्टेक है और इस क्वेश्चन का आंसर हम नहीं दे रहे हैं क्योंकि इसमें एक्चुअल में क्या पूछा जा रहा है ये हमें नहीं समझ में आया। अगला जो पांचवा प्रश्न है, भारत में नई आर्थिक नीति खालिस्तान में अपनाई गई। तो भारत में जो आर्थिक नीति नई अपनाई गई थी वो सन उन्नीस सौ इक्यानवे में अपनाई गई थी। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? 1991। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया आपसे, स्वतंत्रता के बाद देश के छठवें खालिस्तान प्रधानमंत्री थे। यहाँ पे बिल्कुल सही तरीके से क्वेश्चन नहीं पूछा गया, थोड़ा सा मतलब इसमें मिसप्रिंट है ऐसा कह सकते हैं हल्का सा, लेकिन आप ज्यादा टेंशन लेने की आपको जरूरत नहीं है, हर जगह नहीं है, केवल ये एक वन वर्ड में ही है, बाकी आगे सारे क्वेश्चंस बिल्कुल सही हैं। तो स्वतंत्रता के बाद देश के छठवें खालिस्तान प्रधानमंत्री थे, तो छठवें प्रधानमंत्री का नाम आप बता सकते हैं, आइडिया होगा आपको, उनका नाम था राजीव गांधी। तो आंसर हो जाएगा अपना राजीव गांधी। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग का अध्यक्ष खालिस्तान होता है। तो नीति आयोग के अध्यक्ष हमेशा प्रधानमंत्री होते हैं, चाहे वो किसी वर्ष भी रहें, चाहे अभी नरेंद्र मोदी हैं तो नरेंद्र मोदी हैं, अगर अगले साल वो चेंज हो जाते हैं, अगले साल चेंज हो जाता है, अगले साल चेंज हो जाता है, तो जब भी कोई प्रधानमंत्री होगा वही नीति आयोग का अध्यक्ष होता है। ठीक है, तो आप सीधा सीधा जिस हिसाब से क्वेश्चन पूछा गया, नीति आयोग का अध्यक्ष जो है प्रधानमंत्री होता है। अगर ये पूछते कि नीति आयोग के अध्यक्ष का नाम बताइए तो आपको प्रधानमंत्री का नाम लिखना होगा। ये चीज ध्यान रखना, जो चीज यहाँ पे बताई जा रही है ये आपके काम की है। तो राइट आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। तो यहाँ पर जो है एक वाक्य में उत्तर देना है आपको। सबसे पहला जो प्रश्न पूछा गया है, इसमें पूछा गया सोवियत संघ में कुल कितने गणराज्य थे। तो सोवियत संघ में भैया टोटल गणराज्य जो थे वो थे लगभग लगभग पंद्रह गणराज्य। तो हम एग्जैक्ट आंसर क्या बोलेंगे, पंद्रह गणराज्य थे इसमें। सोवियत संघ में कितने गणराज्य थे? पंद्रह गणराज्य थे। तो यहाँ पे आंसर हो जाता है पंद्रह गणराज्य। उसके बाद ताशकंद समझौता कब हुआ था? तो ताशकंद समझौता जो है ये 10 जनवरी सन 1966 को हुआ था, ये याद रखना है, ये आपको अच्छे तरीके से गांठ बांध लेनी है। ठीक है, 10 जनवरी सन 1966 को ये समझौता हुआ था। अगला जो क्वेश्चन है, ग्लोबल वार्मिंग क्या है? तो आप अच्छी तरह से जानते हैं, अभी भी मैंने डिस्कस किया आपको, और आप आंसर से इस तरह से लिखेंगे जैसा कि मैं आपको शो कर रहा हूं। वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों के बढ़ने के कारण पृथ्वी के औसत तापमान में होने वाली बढ़ोतरी को ग्लोबल वार्मिंग कहा जाता है। ठीक है, अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो यहां पर जो क्वेश्चन पूछा गया है, हैदराबाद के शासक को कहा जाता था, तो हैदराबाद के जो भी शासक थे उनको कहा जाता था निजाम। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, निजाम। ठीक है, उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया आपसे, प्रथम पंचवर्षीय योजना के योजनाकार थे। प्रथम पंचवर्षीय योजना के योजनाकार का नाम अच्छी तरह से जानते हैं, जो कि प्रथम प्रधानमंत्री भी थे, और वो कौन थे? तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू। अगला जो प्रश्न है, राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां हैं। तो आपातकालीन कितनी शक्तियां हैं? आपको एक बात तो अच्छी तरह से पता होगी कि सारी शक्तियां तो प्रधानमंत्री के पास है। एक्चुअली राष्ट्रपति करता क्या है, क्योंकि आपने देखा होगा किसी भी इन्वॉल्वमेंट में नहीं है, किसी भाषण में नहीं है, किसी लोकसभा सदन को डायरेक्ट नहीं करते, कोई स्पीच नहीं आता, कोई समाचार में उनका निर्णय नहीं होता, बहुत सारी चीजें आप देखते हैं। तो राष्ट्रपति क्या शक्तिहीन है? तो ऐसा नहीं है, राष्ट्रपति के पास बहुत तगड़ी शक्ति है और उसी समय इस्तेमाल करता है, इसीलिए उसको राष्ट्रपति कहा जाता है। ठीक है, उसकी शक्तियां जो है आम नहीं है कि वो कभी भी जनता के सामने अपने पत्ते खोल दे।
अब वो शक्तियाँ कौन सी हैं? सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियाँ हैं वो क्या हैं? राष्ट्रीय आपातकालीन शक्तियाँ हैं। कौन सी? राष्ट्रीय आपातकालीन शक्तियाँ हैं। और इन शक्तियों को आर्टिकल 352 में आप पढ़ेंगे। कौन से आर्टिकल में? आर्टिकल 352 में आप इसको पढ़ेंगे। अब बात करते हैं कि वो शक्तियाँ कौन-कौन सी हैं जो राष्ट्रपति को प्राप्त हैं। तो आप समझ लीजिएगा, पहली शक्ति की बात करूँ तो यहाँ पर क्या होता है, पहली शक्ति जो अगर मैं सिंपली यहाँ पे लिख देता हूँ आपके सामने, जो पहली शक्ति की अगर हम बात करें तो उनको मिली हुई है बाह्य आक्रमण के सामने समय में, जब मतलब कोई भी बाहरी देश आपके ऊपर आक्रमण कर दे, हमारे देश के ऊपर आक्रमण कर दे, तो राष्ट्रपति जो है एक आपातकाल लगा सकता है, जिसमें सभी का निकलना, हर चीज को बंद कर सकता है। आपातकाल का मतलब ये होता है। और जो है यहाँ पर हम कह सकते हैं कि बाह्य आक्रमण का भय हो, ठीक है, बाह्य अगर आक्रमण होता है, ठीक है, चाहे वो कोई सा भी देश कर ले तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो बाह्य आक्रमण जब भी ऐसी संभावना होती है बाह्य आक्रमण का, तो उस स्थिति में राष्ट्रपति की आपातकालीन जो है राष्ट्रीय स्तर की शक्तियाँ काम करती हैं। इसमें एक और जो है इनको आपातकालीन जो है शक्ति प्राप्त है, और वो शक्ति है जैसे कि स्वयं युद्ध हो जाए शामिल, मतलब कोई स्वयं एक युद्ध चल रही है, किसी देश का युद्ध चल रही है, जैसे कि आप अभी देख रहे हैं रशिया और यूक्रेन का युद्ध चल रहा है, यूक्रेन और रूस का युद्ध चल रहा है, और जो कि काफी समय से लंबा खिंचा है, जो किसी को अंदाजा भी नहीं था कि इतनी बड़ी महाशक्ति एक छोटे से छोटे से छोटे देश का कुछ नहीं बिगाड़ पाई अभी तक, इतना समय हो गया। हाँ, हालाँकि नुकसान हुआ है, जनता का नुकसान हुआ है, गवर्नमेंट का नुकसान हुआ है, देश का नुकसान हुआ है, काफी चीजें नुकसान होती हैं, लेकिन ये कह सकते हैं कि युद्ध में परास्त करने में जो है असक्षम सी साबित होती जा रही है, और हो सकता है कि इसका संधि ही करना पड़े उनको। जैसे कि हमारा युद्ध हुआ था पाकिस्तान और भारत का, जैसा कि अभी अभी हमने डिस्कस किया, तो भारत और पाकिस्तान का जो है युद्ध हुआ था वो तीन मई को हुआ था, ठीक है ना, 1999 में, जो कारगिल युद्ध के नाम से आप जानते हैं। तो वो युद्ध मई में आपका स्टार्ट हुआ था और जून एंड के बाद में, यानी कि अप्रैल में, मई जून जुलाई में आपका वो खत्म हुआ था। तो इतना आसानी से जो है बड़े-बड़े दो दो देश हैं ये, और जिस देश से यूक्रेन युद्ध कर रहा है वो जो है और भी छोटा देश है, ठीक है, तो उसको नहीं संभाल पाया या फिर जो भी है वो उनकी पर्सनल रिलेशन है। मैं एक बात बता रहा हूं कि अगर उनकी युद्ध हो रही है और उसमें भारत शामिल हो जाता है तो राष्ट्रपति को एक हक है कि वो आपातकालीन जो है क्या लगा सकता है, आपात, राष्ट्रीय आपातकाल लगा सकता है। यानी कि अगर स्वयं युद्ध में शामिल हो जाए, कौन, हमारा देश अगर स्वयं स्वयं अगर युद्ध में शामिल होता है, ठीक है, एक तो स्वयं युद्ध कर ले, यानी कि युद्ध पहले तो बाहरी आक्रमण कोई कर दे तब भी राष्ट्र, राष्ट्रीय आपातकालीन लगाया जा सकता है। आर्टिकल 352 में आप इसको पढ़ेंगे। और इसके अलावा अगर वो स्वयं युद्ध में किसी दूसरे युद्ध में शामिल हो जाता है तो भी जो है क्या होता है, स्वयं युद्ध कर ले या शामिल हो जाए, दोनों ही कंडीशन में अगर मैं, अगर भारत जो है किसी से किसी के खिलाफ युद्ध कर देता है, स्वयं युद्ध में शामिल हो जाता है, शामिल होना अलग चीज है और स्वयं युद्ध करना अलग चीज है, तो शामिल को भी हम इसमें शामिल कर लेते हैं, यहाँ पे आ जाएगा आपका शामिल।
ठीक है, अगर वो आपका राष्ट्रपति खुद शामिल हो जाता है, देश खुद शामिल हो जाए, या फिर देश खुद किसी दूसरे युद्ध के साथ शामिल हो जाए, या तो खुद युद्ध कर लो या फिर दूसरे में शामिल हो जाए, तो भी राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जा सकता है। बाह्य आक्रमण पे आक्रमण पे भी राष्ट्र राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जा सकता है। और तीसरा एक और है, तीसरा जो है आप कह सकते हैं कि विद्रोह हो जाना। और कौन सा विद्रोह? विद्रोह हो जाना, और कहाँ पे? देश के अंदर। और कैसा विद्रोह? विद्रोह तो हमेशा ही होता है, ये कभी आंदोलन, कभी वो आंदोलन, अभी गुजर आंदोलन होने वाला है, वापिस फिर पटरियों पर बैठने वाले हैं, चिंता मत करिए, उसका न्यूज आपको मिलने वाला है। तो विद्रोह जो है, ये कैसा विद्रोह हो जाए? ये अगर सशस्त्र विद्रोह हो जाए, यानी कि औजारों के साथ में दुनिया आंदोलन करे, तो उस समय राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जा सकता है। तो ये मेन उनकी जो है शक्तियाँ हैं, इसको ध्यान रखना अच्छे तरीके से। आपको क्लास में बताया होगा, आपने उस समय ध्यान नहीं दिया होगा। कौन से आर्टिकल के अंदर डिस्कस करते हैं हम इसको? आर्टिकल 352, ठीक है। इसके अलावा भी राष्ट्रीय आपातकाल लगाने की शक्तियाँ हैं, लेकिन वो आर्टिकल दूसरे में है। आगे बात करते हैं, नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया इसको देखिए। जयललिता मुख्यमंत्री थी, तो जयललिता जो है मुख्यमंत्री कहाँ की थी? सभी को आंसर पता है कि वो तमिलनाडु की जो है मुख्यमंत्री थी। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? तमिलनाडु। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। तो यहाँ पे आपको समझ में आ चुका होगा, तो आपको उनकी आपातकालीन शक्तियाँ पता चल गई। जब बाह्य कोई भी देश हमारे ऊपर आक्रमण कर दे तो राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जा सकता है, जो कि इनकी आपातकालीन शक्ति है। एक जो है भारत खुद युद्ध करना शुरू कर दे तो राष्ट्रीय आपातकाल लग सकता है, या फिर किसी युद्ध में खुद शामिल हो जाए तो भी राष्ट्रीय आपातकाल लग सकता है। और तीसरा कंडीशन ये है, जब हमारे ही देश की जनता विद्रोह कर दे, वो भी कौन सा सशस्त्र विद्रोह, यानी कि औजारों के साथ, हथियारों के साथ जो है विद्रोह कर दे, लड़ाइयाँ कर दे या आतंक आंदोलन कर दे, तो भी राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जा सकता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे है आपका सत्य असत्य। तो सबसे पहला अगर हम बात करें, यूरोपीय संघ के संसद में सात सौ पिचासी सदस्य हैं, क्या ये बात स्टेटमेंट सही है? तो हम कहेंगे बिल्कुल ये स्टेटमेंट आपका सही है। यूरोपीय संघ के संसद में सात सौ पिचासी सदस्य हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो गया राइट आंसर, यानी कि सत्य है। जिस पे सत्य होगा हम सही करेंगे और जो गलत होगा उसको क्रॉस कर देंगे। भारत सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य है, क्या ये सत्य है? तो ये बिल्कुल असत्य है। भारत सुरक्षा परिषद का जो है अस्थायी सदस्य है। कौन सा सदस्य है? अस्थायी, इसलिए ये जो है आपका गलत कथन है। थर्ड जो क्वेश्चन है, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर, ठीक है, यहाँ पे भी देखो स्पेलिंग मिस्टेक है, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं, क्वेश्चन समझ में आना चाहिए। तो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर ब्रिटेन में स्थित है, तो आप सभी को पता है कि ये ब्रिटेन में स्थित नहीं है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? गलत। अगर मैं आपसे पूछूँ कि अगर ये ब्रिटेन में नहीं है तो है कहाँ पे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये जो है न्यूयॉर्क में स्थित है। कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में स्थित है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, एमनेस्टी इंटरनेशनल का संबंध मानव अधिकारों की रक्षा से है, तो ये क्या बात कह रहे हैं, सही कह रहे हैं या गलत? तो यस, एमनेस्टी इंटरनेशनल जो है मानव अधिकारों की रक्षा के लिए बनाया गया एक संगठन है, तो ये हमारा होता है सत्य स्टेटमेंट। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीली क्रांति का संबंध दुग्ध उत्पादन से था। तो नीली क्रांति जैसे नीला है तो समुद्र का पानी नीला होता है, तो नीली क्रांति का संबंध जो है ये आपके मत्स्य पालन से था। किससे? मत्स्य पालन से। तो ये स्टेटमेंट होता है आपका गलत। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें पूछा गया है शिमला समझौता में अटल बिहारी वाजपेयी संलग्न थे, यानी कि उसमें शामिल थे। ये बोल रहा है कि क्या अटल बिहारी वाजपेयी जो है ये आपके शिमला समझौते में शामिल थे, तो ये बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। वो शिमला समझौते में शामिल नहीं थे और उसका रीजन क्या हो जाएगा कि नहीं थे, तो क्योंकि ये एग्रीमेंट जो है ये इंडियन प्राइम मिनिस्टर जो है इंदिरा गांधी और पाकिस्तान के प्रेसिडेंट जो है जुल्फिकार अली भुट्टो के साथ में हुआ था, ठीक है। और कब हुआ था ये भी आपको पता होना चाहिए, सन 1972 में। तो अगर आप डेट, आपको पहले तो सन याद रखना कि 1972 में हुआ था, ठीक है। कौन सा? ये शिमला समझौता। और इसमें कौन कौन शामिल था? इंदिरा गांधी और साथ ही साथ प्रेसिडेंट जो है जुल्फिकार अली भुट्टो। और ये 1972 में हुआ था। और कब की बात करें तो ये हुआ था 2 जुलाई को, ठीक है। तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि ये 2 जुलाई 1972 को हुआ था, ठीक है। ये मैं केवल आपको बता रहा हूं। तो यहाँ पर स्टेटमेंट क्या है, ये फॉल्स है। अगर हम बात करें कि जो आपका, अगर अटल बिहारी यहाँ पे नाम दिया तो अटल बिहारी किसमें मतलब शामिल थे, यहाँ पे अगर हम बताना चाहें तो क्या लिखेंगे, तो ये लाहौर अधिवेशन में शामिल थे। किसमें? अटल बिहारी जी ने जिसमें सम्मिलित होकर के हस्ताक्षर किए थे वो कौन सा था? लाहौर अधिवेशन था। और लाहौर अधिवेशन कब हुआ था, तो ये भी आपको अगर याद रखना है तो आप लिख सकते हैं कि लाहौर अधिवेशन जो है 1999 में हुआ था, 1999 में, ठीक है। अगर डेट आप पूछें तो ये था 21 फरवरी, ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी, ठीक है। 21 फरवरी सन 1999 में अटल बिहारी वाजपेयी किसमें सम्मिलित थे? ये थे लाहौर अधिवेशन में। किसमें? लाहौर अधिवेशन में, ठीक है, डिक्लेरेशन बोलते हैं। तो लाहौर डिक्लेरेशन में शामिल थे। और अगर हम बात करें तो उनके साथ जो है ये तो अपने इंडिया के अटल बिहारी थे, लेकिन जो अधिवेशन में दूसरी तरफ से शामिल था वो कौन था? तो वो थे हमारे नवाज शरीफ, पाकिस्तान के प्रेसिडेंट, ठीक है। उस समय अटल बिहारी के साथ इन्होंने इस समय हस्ताक्षर किया था लाहौर अधिवेशन में। और जो 2 जुलाई 1972 को हुआ था ये होता सिगला, सिग्न आपका शिमला समझौता या शिमला एग्रीमेंट। और ये शिमला, शिमला समझौता जो है ये अटल बिहारी इसमें शामिल नहीं थे, इसमें जो है इंदिरा गांधी, ठीक है, इंदिरा गांधी शामिल थी। और आपको ध्यान रखना ये चीजें, क्योंकि ये क्वेश्चंस फिर से पूछे जाते हैं, इन्हीं में से बना देगा क्वेश्चन एग्जामिनर। तो यहाँ पर स्टेटमेंट क्या है, ये फॉल्स है, ये ध्यान रखना है। देखते हैं अब आगे, यहाँ पे जोड़ी बनानी है आपको, कॉलम ए से कॉलम बी को मिलाना है। तो कॉलम ए की अगर हम बात करें तो सीटीबीटी की स्थापना कब हुई थी ये आपसे पूछा गया सीधा सीधा, और ऑप्शंस आपके सामने हैं। और ऑप्शंस अगर आपको याद हैं तो आपको याद होना चाहिए। मैंने बताया था सन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, सन अगर आपने याद कर लिया तो डेट से कोई ज्यादा टेंशन नहीं होती, डेट से आपका एक दो मिस्टेक हो सकता है, लेकिन सन ही आपको याद नहीं है तो सारे मिस्टेक हो जाएंगे। तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा 24 सितंबर सन 1996। तो यहाँ पे सीटीबीटी की स्थापना को अगर हम मैच करना चाहें तो कुछ इस तरह से स्टेट जो है इससे मैच कर देंगे। ये हमारा पहला ऑप्शन कनेक्ट होता है।
इसके बाद में यहाँ पर डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ पर है? डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहाँ पर है? जिनेवा में है, बिल्कुल ऑप्शन सामने दिया गया है, तो ये भी आपका आंसर सही होता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट जो है थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन का आंसर सभी को पता है, द्रौपदी मुर्मू। अभी अभी जो है इनको बनाया गया है राष्ट्रपति और इनकी शक्तियां के बारे में हमने पढ़ लिया, तो बता सकते हैं ये कौन है? भारत की राष्ट्रपति। तो यहाँ पे भी ऑप्शन बिल्कुल सामने ही है, तो यहाँ से हमारा मैच हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जयप्रकाश नारायण। अब जयप्रकाश नारायण का संबंध किससे है? तो इन्होंने जो है संपूर्ण क्रांति से इनका संबंध, जन्मदाता इनको माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा क्या आंसर हो जाएगा, इससे ई से इसको कनेक्ट कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्किम भारत का राज्य बना। तो सिक्किम जो यहाँ पे मिस्टेक है कोई बात नहीं, सिक्किम भारत का राज्य कौन से टाइम बना ये तो नहीं दिया इसमें, देख सकते हो आप, डेट तो है ही नहीं क्योंकि ऑप्शंस ऊपर के हमारे खत्म हो चुके हैं, ठीक है, डेट वाले। तो यहाँ पर यहीं पर समझ में आता है कि आदमी क्या मिस्टेक करेगा, यार 24 सितंबर उन्नीस सौ छियानवे लिख देता हूँ, इसका आप जरूर ये सोचते हैं अगर आपके पास ऑप्शन याद नहीं रहते तो। तो सिक्किम जो है भारत का राज्य बना, ये बना बाईसवां राज्य, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन से मैच कर देंगे। और लास्ट जो है इसमें मैचिंग का पूछा गया है कांग्रेस पार्टी के प्रथम अध्यक्ष। अब सिंपली जो है हमारे पास ऑप्शन ही नहीं बचा तो आपका डायरेक्ट आंसर जो है मैच हो जाता है व्योमेश चंद्र बनर्जी। तो यहाँ पर ये आपके मैचिंग के क्वेश्चंस खत्म होते हैं, यानी कि एक अंक के अभी तक हमने जितने प्रश्न किए टोटल मिला के तीस अंक के हमने प्रश्न कर लिए, तीस अंक यहाँ से हासिल कर लिए। अगर आपने ये सारे क्वेश्चन सही किए हैं तो आपको तीस अंक मिल चुके हैं बिना मेहनत के, बिना लिखे हुए, ज्यादा सब कुछ आपके सामने था। जिसमें आपका बर्लिन की दीवार क्या है इसका आंसर बताना है, और अथवा में जो पार्ट पूछा गया है इसमें पूछा गया सोवियत संघ के इतिहास की सबसे बड़ी गेराज सेल कौन सी थी। तो सबसे पहले हम बात करें बर्लिन, जो आपका बर्लिन की दीवार क्या थी, तो वो हम बता सकते हैं उसके आंसर को कुछ इस तरह से। <clears throat> द्वितीय विश्व युद्ध जीतने के बाद अमेरिका, फ्रांस, यूके और सोवियत यूनियन ने युद्ध हार चुके जर्मनी को बांटने का फैसला किया और सीमेंट और गिट्टियों से दीवार बना दी, और इसी दीवार को जो है बर्लिन की दीवार कहा जाता है। ये सीमेंट और गिट्टियों से बनी दीवार पूंजीवादी और साम्यवादी के दो विचारों के विभाजन का प्रतीक था, ठीक है। एक तरफ जो है बर्लिन में रहते थे पूंजीवादी और दूसरी तरफ कर दिया गया था साम्यवादी, ठीक है। तो उनको विभाजित करने के लिए अमेरिका, फ्रांस और यूके और सोवियत यूनियन ने जो है जर्मनी को बांटने का फैसला किया था, और इस फैसले के फलस्वरूप उन्होंने सीमेंट और गिट्टियों का दीवार खड़ा किया था, जिसको बर्लिन का दीवार कहा जाता है। तो इस प्रश्न को आप समझ चुके होंगे। अब इसमें जो है अथवा पार्ट में भी आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, सोवियत संघ के इतिहास की सबसे बड़ी गेराज सेल कौन सी थी? तो जो सोवियत यूनियन की जो सबसे बड़ी गेराज सेल थी उसको क्या हम कैसे आंसर देंगे?
तो इसका आंसर कुछ इस तरह से हम लिखेंगे। यहाँ पर देखिए, सोवियत संघ के पतन के बाद उसके पंद्रह गणराज्य ने शॉक थेरेपी को अपनाया था और इससे अर्थव्यवस्था को लाभ की अपेक्षा हानि अधिक हुई और औद्योगिक ढांचा पूर्ण रूप से ढह गया और निजीकरण प्रक्रिया में उद्योगों की कीमत जो है कम दामों में आंका गया। जितने भी उद्योग थे उनकी कीमत क्या हो गई, गिर गई और औने पौने दामों में कंपनियों को बेच दिया गया। और सोवियत संघ के इतिहास में ये सबसे बड़ी जो बेचने वाले औने पौने दामों में बेचने वाला जो इतिहास रचा गया था, इसी को सबसे बड़ा गैराज सेल कहा जाता है। तो इस तरह से इसका आंसर आपका होता है। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, देखेंगे क्वेश्चन नंबर निशस्त्रीकरण क्या है। तो निशस्त्रीकरण का मतलब क्या है और इसके अथवा पार्ट में भी आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, मानव अधिकार किसे कहते हैं। तो इसको भी आपको डिफाइन करना है, दोनों ही पार्ट करते जाएँगे हम। तो यहाँ पर जो आप सबसे पहले निशस्त्रीकरण क्या है तो इसकी बात करें तो यहाँ पर दिया गया है निशस्त्रीकरण का शाब्दिक अर्थ शारीरिक हिंसा के प्रयोग के समस्त भौतिक तथा मानवीय संसाधनों का उन्मूलन यानी कि खत्म करना अर्थात समाप्ति है। यह एक कार्यक्रम है जिसका उद्देश्य हथियारों के अस्तित्व और उनकी प्रकृति से उत्पन्न कुछ विशिष्ट खतरों को कम करना है। इसी को निशस्त्रीकरण कहा गया है। अगर आप इसका लैंग्वेज को चेंज करना चाहते हैं तो आप या ऑप्शन मैंने दिया है, आप दो शब्दों में केवल लिख सकते हैं। निशस्त्रीकरण का अर्थ है विनाशकारी हथियारों, अस्त्रों, शस्त्रों के उत्पादन पर रोक लगाना तथा उपलब्ध विनाशकारी हथियारों को नष्ट करना। ठीक है, तो ये होता है निशस्त्रीकरण। अब यहाँ पर जो दूसरा प्रश्न पूछा गया मानव अधिकार किसे कहते हैं, तो यहाँ पर जो है हम सोवियत संघ के हिसाब से चलेंगे और जो है डिफाइन जो स्टैंडर्ड डेफिनेशन है उसको हम बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर मानव अधिकार जो है, मानव अधिकार उन अधिकारों को कहते हैं जो प्रत्येक मनुष्य को मानव होने के नाते अवश्य मिलने चाहिए। संयुक्त राष्ट्र के मानव अधिकारों के घोषणा पत्र को 10 दिसंबर सन 1948 ईस्वी को मान्यता प्राप्त हुई और प्रत्येक सदस्य देश की सरकार से यह आशा की गई कि वह अपने नागरिकों को यह अधिकार प्रदान करेगी। ठीक है, तो इस तरह से आप मानव अधिकार की परिभाषा जो है लिख सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, इसमें दो अंकीय प्रश्न जो है, इसमें पूछा गया ग्लोबल वार्मिंग क्या है और इसी के अथवा पार्ट में पूछा गया है भू साझा प्रॉपर्टी क्या है। तो दोनों प्रश्नों के उत्तर देखते हैं। सबसे पहले हम ग्लोबल वार्मिंग की बात करें तो ग्लोबल वार्मिंग क्या है देखते हैं। वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैस जैसे कि मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और क्लोरोफ्लोरोकार्बन जिसको सीएफसी के नाम से भी जाना जाता है, के बढ़ने के कारण पृथ्वी के औसत तापमान में होने वाली बढ़ोतरी को ही ग्लोबल वार्मिंग कहा जाता है। ठीक है, इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जिसमें भू साझा प्रॉपर्टी क्या है इसकी बात करें तो देखिए भू साझा प्रॉपर्टी क्या होती है, तो हमारा अथवा का आंसर जो है इस तरह से होगा, भू साझा प्रॉपर्टी वो संपत्ति है जिस पर प्रत्येक नागरिक को निर्दिष्ट दायित्वों के साथ पहुँच और उपयोग का अधिकार है, ठीक है, परंतु उस पर उसका कोई स्वामित्व नहीं है। यानी कि साझा भू साझा प्रॉपर्टी जो है आप बोल सकते हैं एक कम्युनिटी, जैसे कि आपके घर के आसपास में अगर आप पंचायत सभा में रहते हैं या आपके गाँव में पंचायत है या फिर आपका हो सकता है नगर पालिका है, तो वहाँ पर जो पार्क होते हैं या जो ऐसे कम्युनिटी हॉल होते हैं जिस पे हम लोग शादी ब्याह का आयोजन करते हैं और साथ ही साथ जो है उन पार्कों में घूमते हैं, चाहे वो किसी भी जाति का धर्म का आदमी हो, लेकिन वहाँ पर उसका उपयोग तो कर सकता है लेकिन उसका वो स्वामी नहीं है। वही भू साझा प्रॉपर्टी कहलाती है अगर आप सिंपलेस्ट शब्दों में समझना चाहें तो। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्वीकरण के दो आर्थिक प्रभाव आपको बताने हैं। देखिए ध्यान से क्वेश्चन को समझना है कि वैश्वीकरण के दो आर्थिक प्रभाव पूछे हैं, क्योंकि दो आर्थिक इसलिए पूछे हैं कि आपको उसको दो नंबर देना है एग्जामिनर को, तो आपको तो दो ही लिखने हैं और ये ध्यान रखना है कि हम जो बता रहे हैं वो सॉल्यूशन कुछ आपको ढंग से लिखने हैं, ठीक है। तो वस्तुओं के व्यापार में वृद्धि होती है वैश्वीकरण से के कारण जो है, वैश्वीकरण के कारण संपूर्ण विश्व में वस्तुओं के व्यापार में वृद्धि हुई है। और दूसरा जो है इसका प्रभाव हम बता सकते हैं, आर्थिक प्रभाव पूछा गया है, पूंजी के प्रवाह में वृद्धि भी हुई है, यानी कि वैश्वीकरण के कारण संपूर्ण विश्व में पूंजी की आवाजाही में वृद्धि हुई है। तो ये दो आर्थिक प्रभाव आपको बताने हैं। इसके बाद जो अथवा पार्ट है इसमें पूछा गया आपको आर्थिक उदारीकरण क्या है, इकोनॉमिक ग्लोबलाइज लिबरलाइजेशन जिसको हम बोलते हैं वो क्या है आपका। तो आर्थिक उदारीकरण को अगर हम डिफाइन करें तो कुछ इस तरह से हम करने वाले हैं। आर्थिक उदारीकरण का अर्थ आर्थिक उदारीकरण से है, अब हम कह सकते हैं आर्थिक उदारीकरण से आशय अर्थव्यवस्था की एक ऐसी स्थिति होती है जिसके अंतर्गत व्यापारिक एवं औद्योगिक क्रियाओं के निष्पादन पर लगाए गए विभिन्न प्रतिबंध एवं नियंत्रण समाप्त कर दिए जाते हैं या उन्हें शिथिल कर दिया जाता है, यानी कि बहुत ही कम कर दिया जाता है या फिर उसको कमजोर कर दिया जाता है, जिसके कारण जो है कंपनियाँ अच्छे तरीके से व्यापार करने के लिए आती हैं और देश में अपना व्यापार जो है करती हैं, ताकि हमारी इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी हो पाए और साथ ही साथ रोजगार की जो बेरोजगारी की समस्या है वो भी खत्म हो पाए। तो उसी को हम आर्थिक उदारीकरण कहते हैं कि हमारे नॉर्म्स जो नियम कानून है उनमें थोड़ा ढील बरता जाए, उसी को हम आर्थिक उदारीकरण के नाम से जानते हैं। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट पार्ट पे। यहाँ पर नियोजन का अर्थ व परिभाषा लिखनी है। तो नियोजन का अर्थ और परिभाषा जो है कुछ इस तरह से हम लिख सकते हैं। नियोजन वह कार्य है जिसमें लक्ष्यों का निर्धारण करना और उन्हें प्राप्त करने हेतु की जाने वाली विभिन्न क्रियाओं को शामिल किया जाता है। यदि मैं परिभाषा की बात करूँ, कुंटज और ओडोलेन के अनुसार जो हम लिख सकते हैं, जब भी आप एक अर्थशास्त्री की डेफिनेशन लिखते हैं तो ऑटोमेटिकली एग्जामिनर समझ जाता है कि आपने बहुत बढ़िया तैयारी करी है, उसको ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती है।
तो कुंटज और ओ डोनेल ने क्या कहा है कि क्या करना है, कैसे करना है, अब कब करना है और किससे करना है, ठीक है? क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है और किसे करना है, इसका पहले से निर्णय लेना ही नियोजन कहलाता है, ठीक है? नियोजन यानी कि प्लानिंग। तो ये हमने डेफिनेशन भी दी और नियोजन का अर्थ भी समझाया। बॉम्बे योजना क्या है हमको ये बताना है। तो बॉम्बे योजना की बात करें तो बॉम्बे योजना क्या है? तो 1944 में उद्योगपतियों का एक बड़ा तबका यानी कि एक बड़ा समूह जो है एकजुट हुआ और इस समूह ने देश में नियोजित अर्थव्यवस्था चलाने का एक संयुक्त प्रस्ताव तैयार किया। इसे ही बॉम्बे प्लान या बॉम्बे नियोजन या योजना कहा जाता है। ठीक है, तो इस तरह से इसका आंसर हो गया। अब आते हैं हम नेक्स्ट जो प्रश्न पूछा गया ग्यारह नंबर, जिसमें पूछा गया है विदेश नीति क्या है, और इसी के अथवा पार्ट में पूछा गया आपसे शांतिपूर्ण सह अस्तित्व क्या है। ये दोनों ही क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। विदेश नीति क्या है, सिंपल अगर शब्दों में समझना चाहें तो साधारण शब्दों में विदेश नीति उन सिद्धांतों और कार्यों का समुच्चय है जिसके द्वारा एक राष्ट्र विभिन्न राष्ट्रों के साथ संबंधों का निर्वहन करते हुए अपने राष्ट्रीय हितों को प्राप्त करने के लिए अपनाता है। दोबारा समझिए, साधारण शब्दों में हम विदेश नीति यानी कि फॉरेन पॉलिसी क्या होती है, तो फॉरेन पॉलिसी वो नीतियाँ हैं या वे सिद्धांत हैं या फिर हम कह सकते हैं वो कार्य है जिनके द्वारा एक राष्ट्र, चाहे यहाँ भारत ही है, वो विभिन्न राष्ट्रों के साथ में संबंधों को निर्वाह करता हुआ अपने राष्ट्र के हितों को प्राप्त करने यानी अपने राष्ट्र के लिए जो भी वो प्राप्त कर सकता है वो प्राप्त करने के लिए जो नीति अपनाता है उसे ही हम क्या कहते हैं, विदेश नीति कहते हैं। इसके बाद में शांतिपूर्ण सह अस्तित्व क्या है इसकी बात करें तो शांतिपूर्ण सह अस्तित्व को डिफाइन करने के लिए हम कह सकते हैं शांतिपूर्ण सह अस्तित्व अनुसार सभी देशों को एक दूसरे देश की संप्रभुता का आपसी सम्मान और एक दूसरे से गैर आक्रामकता, एक दूसरे के आंतरिक मामलों में गैर हस्तक्षेप, समानता व पारस्परिक लाभ और शांतिपूर्ण व्यवहार करना चाहिए। तो यही है शांतिपूर्ण सह अस्तित्व। ठीक है, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व क्या कहता है कि इसके अनुसार सभी देशों को एक दूसरे देश की संप्रभुता और आपसी सम्मान, एक दूसरे से गैर आक्रामकता यानी कि युद्ध नहीं करनी है और एक दूसरे के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करना है, समानता एक दूसरे के साथ बरकरार रखनी है और पारस्परिक लाभ और शांतिपूर्ण व्यवहार जो है इसके अंदर शामिल किया जाता है। इसके बाद में सिंडिकेट से क्या तात्पर्य है, तो सिंडिकेट आप जानते ही हैं इंदिरा गांधी के जमाने में जो एक आपका राजनीतिक दल था उसका दबदबा था और वही दबदबा यानी कि दबदबा जो था उसकी वजह से जो है इसको सिंडिकेट के नाम से जाना गया। जैसे कि आप आंसर लिखना चाहें तो कुछ इस तरह से हम इस आंसर को देंगे।
1960 के दशक में कांग्रेस पार्टी के संगठनात्मक ढांचे में कुछ प्रमुख नेताओं का एक समूह उभर कर आया और कांग्रेस के सभी निर्णय तथा गतिविधियों पर उस समूह की छाप पड़ने लगी थी। वह एक प्रकार से किंग मेकर के समान था और इसी समूह को औपचारिक रूप में जो है सिंडिकेट कहा जाता था। ठीक है तो ये है सिंडिकेट की सिंपल सी परिभाषा। और यहाँ पर गैर कांग्रेसवाद किस सिद्धांत पर टिका था? तो गैर कांग्रेसवाद किस सिद्धांत पर टिका था? तो इसके आंसर को हम कुछ इस तरह से बताएँगे। गैर कांग्रेसवाद ऐसे दलों का समूह था जो कांग्रेस का विरोधी था और गैर कांग्रेसवाद दल ने महसूस किया कि उनके वोटों के विभाजन ने ही कांग्रेस को सत्ता में बनाए रखा है। और यह दल इस सिद्धांत पर टिका था कि कांग्रेस शासन अलोकतांत्रिक है और आम गरीब लोगों के हितों का जो है ये विरोध करता है। ठीक है तो ये है इस गैर कांग्रेसवाद का सिद्धांत और गैर कांग्रेसवाद। इसके बाद जो अगला प्रश्न है आपका दो अंकीय, इसे पूछा गया प्रेस सस्पेंशिप क्या है? प्रेस सेंसरशिप क्या है? और साथ ही साथ अथवा में एक और पार्ट पूछा गया आपसे, बयालीसवां संविधान संशोधन क्या है? तो सबसे पहले प्रेस सेंसरशिप क्या है इसको समझते हैं। तो इसको समझने के लिए हम कुछ इस तरह से आंसर लिखेंगे। 1975 में आपातकालीन प्रावधानों के अंतर्गत प्राप्त अपनी शक्तियों पर अमल करते हुए सरकार ने प्रेस की आज़ादी पर रोक लगा दी और समाचार पत्रों को कहा गया कि कुछ भी छापने से पहले अनुमति लेना ज़रूरी है और इसे ही प्रेस सेंसरशिप के नाम से जाना जाता है। ठीक है तो इस तरह से इसका आंसर हुआ। अब बयालीसवां संशोधन क्या है ये हम बताएँगे, तो बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसका आंसर लिखेंगे। बयालीसवां संशोधन क्या है, इसमें हम आप चाहें तो दो ही लाइन लिखें, तीन लाइन लिखें, लेकिन इस बयालीसवें संशोधन में क्या क्या हुआ तो मैं सारी चीजें आपको बताने वाला हूं। बयालीसवें संशोधन को मिनी संविधान भी कहा जाता है। तो ध्यान रखना, कभी पूछ ले मिनी या लघु संविधान कौन से संशोधन को कहा जाता है, तो बयालीसवें संशोधन को कहा जाता है। बयालीसवें संशोधन में संविधान की प्रस्तावना में राष्ट्रीय एकता के साथ अखंडता शब्द को जोड़ा गया था। बयालीसवें संविधान में ही, संशोधन में ही संविधान के अंदर जो प्रस्तावना थी उसमें राष्ट्रीय एकता था, लेकिन राष्ट्रीय एकता के साथ में एक अखंडता नामक शब्द को भी जोड़ा गया था, वो था बयालीस बयालीसवें संशोधन में। बयालीसवें संशोधन में भारतीय संविधान की भूमिका में समाजवादी एवं धर्मनिरपेक्ष शब्द को भी जोड़ा गया था। इसके अलावा बयालीसवें संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्यों का समावेश भी किया गया था और बयालीसवें संशोधन में ही, इसी संविधान संशोधन के द्वारा ही निम्न शब्द जोड़े गए, जिसमें आपका समाजवादी जो मैंने बता दिया और धर्मनिरपेक्षता बता दिया, यानी पंथ निरपेक्ष तथा राष्ट्र की अखंडता, ये तीनों चीजें हमने ऊपर कर ली। तो आप इनमें से कोई भी दो अगर आप लाइन लिख देते हो कि बयालीसवां संशोधन ये है, तो आप जो है इसके आंसर को सही तरीके से पूरे नंबर ले सकते हो। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पूछा गया स्वायत्ता क्या है, ठीक है, ऑटोनॉमी क्या है, और साथ ही साथ इसके और पार्ट में देखिए क्या पूछा गया है। यहाँ पूछा गया है राष्ट्रवाद क्या है, तो राष्ट्रवाद को भी आपको बताना है और बहुत ही सिंपल सिंपल सारे आंसर्स मैं दे रहा हूँ। जितने आंसर्स आप एक बार पढ़ेंगे इन सभी को बहुत बेहतरीन तरीके से आप याद करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्वायत्ता क्या है। तो देखिए स्वायत्ता का अर्थ होता है किसी राज्य के द्वारा कुछ विशेष अधिकार मांगना, अर्थात स्वायत्ता किसी दूसरे के हस्तक्षेप के बगैर व्यक्ति, संस्था, राज्य और देश के अधिकार क्षेत्र में विषयों और मामलों में स्वतंत्र निर्णय लेने से होता है। इसी को बोलते हैं स्वायत्ता, यानी कि उसको खुद आजादी हो, वो जो भी निर्णय ले वो अपने हिसाब से ले ले। राष्ट्रवाद क्या है, तो राष्ट्रवाद को हम कुछ डिफाइन करना चाहें तो इस तरह से करना पड़ेगा हमें, ताकि हमारे को पूरे नंबर मिले, दो नंबर। तो राष्ट्रवाद राष्ट्र के प्रति प्रेम को दर्शाने वाली विचारधारा है और राष्ट्रवाद अपने राष्ट्र के भौगोलिक, सांस्कृतिक और समाज में रहने वाले लोगों में प्रेम और एकता की भावना है। ठीक है, ये सिंपल सा डेफिनेशन जो है आपको राष्ट्रवाद की बतानी है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया गठबंधन सरकार क्या है, और इसी के और पार्ट में आपसे पूछा गया है सत्ता का विकेंद्रीकरण क्या है। ठीक है, तो यहाँ पर गठबंधन सरकार क्या है और सत्ता का विकेंद्रीकरण क्या है, इन दोनों को समझते हैं। सबसे पहले पार्ट करें हम गठबंधन सरकार का मतलब होता है जब कोई पार्टी बहुमत में नहीं आ पाती है तो उसे दूसरी पार्टी अपना समर्थन देती है, जिससे वह सरकार बनाने के लायक हो जाती है, उसे ही गठबंधन कहते हैं। और गठबंधन में कई राजनीतिक दल उनका साथ देते हैं। गठबंधन ऐसा नहीं है कि दो पार्टियाँ ही मिलकर गठबंधन करती हैं, गठबंधन में कई राजनीतिक दल जो है इसमें सम्मिलित हो सकते हैं। अगला जो प्रश्न है सत्ता का विकेंद्रीकरण क्या है, तो सत्ता का विकेंद्रीकरण की हम बात करें तो हम अथवा के पार्ट की बात करते हैं। तो सत्ता का विकेंद्रीकरण जब सत्ता केंद्र और राज्य सरकारों से लेकर के स्थानीय सरकार को दे जाती है तो इसे सत्ता का विकेंद्रीकरण कहते हैं। और ये बहुत ही आवश्यक है क्योंकि एक सरकार जो है पूरे देश के हर इलाके में, चप्पे चप्पे में, गाँव में, कस्बों में नजर नहीं रख सकती है, तो उनको राज्य को और जो है जिले को, ठीक है, आपके जो नगर हैं उनको, साथ ही साथ आपके कस्बे हैं उनको जो है एक शक्ति देनी पड़ती है, जहाँ पर न्यायपालिकाएँ बनती हैं, कुछ पुलिस चौकियाँ बनती हैं, कुछ इस तरह से बहुत सारी चीज़ें बनती हैं जो आपके ऊपर नियंत्रण रखते हैं और आपकी देखभाल भी करते हैं। उसी को हम बोलते हैं सत्ता का विकेंद्रीकरण सिंपल शब्दों में। सोवियत प्रणाली के कोई चार दोष आपको बताने हैं। अथवा में ऑप्शन जो दिया गया है सोवियत अर्थव्यवस्था एवं अमेरिकी अर्थव्यवस्था के कोई तीन अंतर आपको लिखने हैं। तो सोवियत जो आपकी व्यवस्था है, प्रणाली है, उसके चार दोष क्या-क्या हो सकते हैं उसको हम डिस्कस करते हैं।
सबसे पहले हम बात करते हैं सोवियत प्रणाली के कोई चार दोष, ठीक है? उसके बाद अथवा पार्ट की बात करेंगे, सोवियत अर्थव्यवस्था एवं अमेरिकी अर्थव्यवस्था में कोई तीन अंतर। तो यहाँ पे चार दोष में पहला दोष आप बता सकते हैं, सोवियत प्रणाली में नागरिक का वास्तविक प्रतिनिधित्व नहीं होते थे। नागरिक जो है, नागरिकों का कोई वास्तविक प्रतिनिधित्व नहीं था, ठीक है? दूसरा आप बता सकते हैं ये रीजन, सारे रीजन्स फटाफट देख लीजिए। तीसरा रीजन आप ये बता सकते हैं। चौथा रीजन ये रहा, मैंने पांचवा भी बताया है, ठीक है? सात, छठा भी बताया है और सातवां भी बताया। आपको जो याद करना है उसको याद कर सकते हैं। इसका अथवा पार्ट की जो बात करें तो सोवियत और अर्थव्यवस्था में और अमेरिकी अर्थव्यवस्था में क्या अंतर है, तो आप पहला अर्थव्यवस्था का अंतर ये बता सकते हैं, दूसरा अंतर ये बता सकते हैं, तीसरा अंतर अगर आप बताना चाहें तो ये बता सकते हैं, चौथा अंतर बताना चाहें तो ये बता सकते हैं। आसियान संगठन के मुख्य उद्देश्य क्या हैं और यूरोपीय यूनियन के मुख्य उद्देश्य क्या हैं, ये भी आपका तीन अंकीय प्रश्न है। सबसे पहले आसियान की बात करें तो आसियान के मुख्य उद्देश्य जो है आप एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर और पाँच नंबर के हिसाब से लिख सकते हैं। इसके अथवा पार्ट में जो है यूरोपियन यूनियन के मुख्य उद्देश्य क्या है, तो इसके भी उद्देश्य जो है मैंने one by point two point जो है आपको दिया हुआ है, तो आपकी मर्जी है आप कितने पॉइंट लिखना चाहें। मैंने तो मैक्सिमम जो आंसर्स बेहतरीन तरीके से दिया है। स्वतंत्रता के बाद भारत की प्रमुख चार चुनौतियाँ को लिखना है और याद रखिएगा कि ये जो छोटे क्वेश्चंस के जिसके मैंने आंसर साथ साथ दिए हैं, जहाँ पे तीन अंक, तीन ही आपको टॉपिक लिखने थे, ये जब बड़े प्रश्न बनेंगे तो आपको सातों याद होनी चाहिए, ये भी ध्यान रखना, क्योंकि जब ये चार अंक का पूछा जाएगा तो पाँच पॉइंट लिखने हैं, पाँच अंक का पूछा जाएगा तो छः पॉइंट लिखने हैं, इस तरह से आपको लिखने होते हैं। स्वतंत्रता के बाद में भारत की प्रमुख चुनौतियाँ लिखनी है या फिर राज्य पूर्ण गठन आयोग को समझा देना है, तो दोनों प्रश्न हम बता देते हैं आपको। पहला जो है स्वतंत्रता के बाद जो है क्या क्या चुनौतियाँ थी, आप इन पॉइंटों के माध्यम से लिख सकते हैं, ठीक है, ये पॉइंटों के माध्यम से आप लिख सकते हैं। ये रहा आपका सारे पॉइंट्स, इन पॉइंटों के माध्यम से लिख सकते हैं। और इसमें से आपको कुल तीन चार पॉइंट लिखने थे। अथवा पार्ट की बात करें तो स्वतंत्रता के बाद में वाला जो दूसरा अथवा पार्ट है तो उसका आंसर यहाँ पर है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपसे क्या बोला गया है, चिपको आंदोलन, ताड़ी विरोध आंदोलन पर संक्षिप्त नोट आपको बताना है और सूचना का अधिकार अधिनियम क्या है ये बताना है। तो सबसे पहले चिपको आंदोलन की बात करें, ठीक है, ये चिपको आंदोलन का हो जाएगा और ये है आपका आंध्र प्रदेश में जो नेल्लोर जिले में हुआ था वो ताड़ी विरोध आंदोलन कहलाया। अथवा में जो सूचना अधिकार है वो क्या होता है, तो इसके पॉइंट्स मैंने डिस्कस किए हुए हैं, यहाँ पर आप इनको पढ़ लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। इसके बाद आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें दक्षिण एशिया के विकास में शार्क देशों का जो योगदान है वो क्या है और साथ ही साथ ताशकंद ताशकंद समझौता क्या है, इसको समझाना था आपको। तो इसके भी आंसर को आप नोट करिए, जो है आपका दक्षिण एशिया वाला, तो ये पूरे सार्क देशों का क्या है, इसमें आपका सारा सहयोग मैंने बता दिया। हर चीज़ मैंने बहुत बेहतरीन शब्द लिखे हैं, आप इनको पढ़ोगे तो आपको मजा आ जाने वाला है। इसका अथवा पार्ट का जो है भारत पाक युद्ध के विराम में जो प्रमुख शर्तें थी ताशकंद की वो हमने बता दी है इसमें, तो यहाँ पर ये सारे के सारे आंसर्स आप लिख सकते हो, ठीक है। तो ये आंसर हो जाएंगे आपके। और जो है आगे आपका संयुक्त राष्ट्र संघ क्या है और इसके उद्देश्यों को समझाइए, और, और ऑप्शन में है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के प्रमुख कार्यों का वर्णन कीजिए। याद रखिएगा आपके सभी जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो सारे मॉडल सेट, जितने भी मॉडल सेट हैं सभी सब्जेक्ट के मॉडल सेट्स जो है हमने अवेलेबल करा दिए हैं और ये सारे मॉडल सेट्स जो है प्लेलिस्ट में अवेलेबल हैं।
अगर आपको playlist देखना आता है तो ये मॉडल सेट्स देख सकते हैं और सभी के आंसर्स आपको मिल जाएँगे। सभी सब्जेक्ट की बात कह रहा हूँ मैं, कोई भी सब्जेक्ट छोटा नहीं है आपका। तो यहाँ पर जो है आप सबसे पहले बता सकते हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ क्या है, उसके उद्देश्य क्या है और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के प्रमुख कार्य क्या हैं। तो यहाँ पर चार अंकीय प्रश्न शुरू होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप बता सकते हैं इसके आंसर। तो सबसे पहले संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में बता देंगे, उसके जो उद्देश्य हैं उनको हम इस तरह से लिख देंगे। उद्देश्यों को पढ़िए, समझिए, लिखिए, याद कीजिए। इसके अथवा पार्ट में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के कौन कौन से कार्य हैं, तो यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के कार्य लिख दिए हैं। आपके एग्जाम पेपर में सेट में जरूर देखने को मिलेंगे, हर सेट में इनमें से क्वेश्चंस आएगा, याद रखिएगा, ये बात भूलना नहीं है आपको। कभी ये सोच रहे हो कि इसमें से कुछ नहीं आएगा तो ये सब आपकी गलतफहमी है, उसको अपने मन से निकाल देना। भारत के विदेशी, विदेश नीति का आधार क्या है ये आपको बताना है, और साथ में भारत की विदेश नीति देश के समृद्धि का आधार है ये कैसे बता सकते हैं। तो सबसे पहले आधार क्या है वो बता देंगे। गुट निरपेक्षता है, साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद है, संगठन में संयुक्त विश्वास है, और उसके बाद में रंगभेद नस्लीय है और पंचशील है। इसके बाद जो है आपका इसका अथवा पार्ट में जो विदेश नीति देश की समृद्धि का आधार क्यों है, तो इसका रीजन क्या है, उसके पॉइंट मैंने दिए हैं यहाँ पर। इन पॉइंटों को आप देखिए और इन पॉइंटों को नोट करिए और इन पॉइंटों को पढ़िए, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। आपको दो मैंने सेट पार्ट वन डाला था, पार्ट वन आपको दिया था, और उसके बाद मैंने दिया था आपको पार्ट टू, ठीक है, लेकिन आप लोगों ने उनको देखा नहीं है। सबसे बड़ी समस्या है कि आप जब देखोगे तभी सॉल्यूशंस बनाए जाएँगे ना, तो आप जितने जल्दी जल्दी देखते हैं, मैक्सिमम शेयर करते हैं, उतनी जल्दी आपको सॉल्यूशंस मिलेंगे। सिंपल सी बात है। ऐसा तो कोई चैनल है ही नहीं पूरे यूट्यूब पर, मैं बता दूं आपको, पूरे MP Board का कोई भी एक ऐसा चैनल नहीं है जो आपको कंप्लीट फुल सॉल्यूशन देता हो, ठीक है। कोई भी ऐसा चैनल नहीं है, आपको बता दिया, ये बात मुझे पता है, आपको ही पता है, आप सर्च करके देख लेना, आपने तो ट्राई भी किया होगा, मिलेगा ही नहीं आपको। तो ये चीज़ थोड़ा सा सोचिए कि जब हम फुल सॉल्यूशन देते हैं तो इससे इंपॉर्टेंट क्या चीज़ होगी कि आप लोग जो है उसको मैक्सिमम शेयर करें ताकि हम नेक्स्ट सब्जेक्ट आपके लिए दे पाएँ। यहाँ पर जो है इसके और पार्ट को भी देखिए, अलगाववादी आंदोलन देश के विकास में बाधक है, इसको समझाना है आपको, और राष्ट्रीय अखंडता विकास के लिए आवश्यक है, इसको भी आपको समझाना है। सबसे पहले अलगाववादी आंदोलन जो है उनकी बात कर लेते हैं, क्योंकि अभी जो मैंने दो पार्ट आपको दिए थे, दो पार्ट, फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट जो मैंने इसका political science का आपको दिया था, उसको मैंने बहुत विस्तार से समझाया। अब इस इतना समय नहीं है कि आपको इस तीसरे पार्ट को भी मैं बहुत विस्तार से समझाऊं, क्योंकि मुझे ये पता चल गया कि आपको विस्तार से समझने में कोई शौक नहीं है। तो थोड़ा सा शौक बढ़ाएंगे तो आपको अच्छा लगेगा और सारे सॉल्यूशंस भी आपको मिलते रहेंगे बेहतरीन तरीके से। कई बच्चे हैं जो केवल आंसर्स चाहते हैं, स्क्रीनशॉट लेके काम चला लेते हैं, तो आप उस तरह से भी कर सकते हैं। यहाँ पर जो है आपका पहले जो अलगाववादी आंदोलन है वो विकास में कैसे बाधक है ये बताना है, और दूसरे में आपको आवश्यक क्यों है अखंडता, राष्ट्रीय अखंडता के लिए विकास, तो ये आपको बताना है। तो ये पहले पहले पॉइंट का जो है, पहले क्वेश्चन का आंसर जो है इस तरह से लिख लीजिए। हर सेट में आपको ये क्वेश्चंस मिलेंगे, गारंटी है, और शत प्रतिशत बोल रहा हूँ हर सेट में, क्योंकि आपके सेट्स जितने बनेंगे सभी सेट में आपको ये क्वेश्चंस देखने में को मिलेंगे। और ये है आपका अगला पार्ट, ठीक है, तो उसका अथवा पार्ट का आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं, ठीक है, ये सारे के सारे पार्ट जो है आप नोट कर सकते हैं। इसके बाद आ जाइए,